अस्सलाम वालेकुम to all MilhaBeauty family and friends. आज हम लोग ले आए हैं बड़े प्यारे से टाइम वेस्ट करे बगैर आप लोगों को दिखाती हूँ। It's a very pretty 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 आप लोग बोलोगे क्या चीज़ है इसमें, बहुत सारे कलर्स हैं, तो प्लीज़ लड़कियों स्पेशली कलर्स की मुझसे रिस्ट्रिक्शंस नहीं करना कि कलर्स ये चाहिए या ये चाहिए, क्योंकि ग्रीन कलर अमूमन आपने उस पिक्चर्स में नहीं देखा होगा जो लड़कियां मुझसे डिमांड कर रही है। इसमें पीच है, इसमें पिंक है, पिंक भी बहुत सारे कलर्स में है। तो बेसिकली इसमें ऑरेंज भी है, इसमें बहुत सारे कलर्स हैं, तो प्लीज़ कलर डिमांडिंग नहीं करना। जो कलर है सब बहुत प्यारे हैं, सारी कैप्स बहुत प्यारी है। ये है बेसिकली टावल कैप्स, ये इस तरीके से टावल मटेरियल में है, आप लोगों को नज़र आ रहा है। ये इस तरह से टावल है, ठीक है। आपने क्या करना होता है, अपने जितने भी आपके बाल हैं उनको एक ट्विस्ट करनी है, इसमें अपने हेयर के ऊपर इसको वेयर करना है, हेड के ऊपर wet hairs को बेसिकली after bath आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको आपने वेयर करना है, इसी में आपके सारे हेयर्स रहेंगे, इधर उधर बिल्कुल नहीं होंगे। ये इस तरीके से इसके अंदर ये इलास्टिक है, आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। आपके जितने भी हेयर्स हैं wet hairs वो इसमें कवर अप हो जाएंगे। आपने इसको लाइक अ बैंड वेयर करना है एंड that's it. जब ये ड्राई हो जाए तो आप इसको हटा सकते हैं, तो आपके हेयर्स ऑटोमेटिकली ड्राई हो जाएंगे। और ये बड़ी प्यारी सी कैप है, पहनने के बाद भी ऐसा लगेगा कि आपने कोई विंटर कैप सर पे पहनी हुई है। सबसे अच्छी बात यह क्योंकि विंटर से ऑब्वियसली बच्चे हों या बड़े हों, आप लोग अपने हेयर्स को इस तरीके से ओपन नहीं रख सकते हैं, ऑब्वियसली ठंड लगेगी। तो ये एक बड़ी स्टाइलिश सी कैप है, ऐसा लगेगा कि आपने अपने सर के ऊपर कोई कैप पहनी है। लेडीज़ बेसिकली, अच्छा ये बच्चों के लिए नहीं है, पता चला लड़कियां क्या मिला आपने तो बच्चों का नाम लिया था, तो ये बच्चों की कैप है, तो ये बच्चों की कैप बिल्कुल नहीं है, ये हमारी कैप्स है, लेडीज़ कैप्स, ठीक है। तो ये आप इसको यूज़ कर सकते हैं इस तरह से। ये बड़ी प्यारी कैप्स हैं और पहनने के बाद बड़ी स्टाइलिश लगेंगी। तो ये आप लोगों के लिए है। ये MilhaBeauty पे थ्री फिफ्टी रुपीज़ की है। जिसने ग्रैब करना है इससे पहले कि सर्दियाँ ख़त्म हो जाए, इसको ग्रैब कर लें। Bye bye.